हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Prabha. मेरे चैनल recipes with Prabha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बनाते हैं बहुत ही खस्ता और टेस्टी मसाला मठरी। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हो एक डब्बे में बंद करके, और जब चाहो चाय के साथ इसको खा सकते हो। तो चलिए हम फटाफट रेसिपी देख लेते हैं। हमने यहाँ पर एक परात में एक कटोरी आटा लिया है, उतना ही हम इसमें मैदा ऐड कर देते हैं। और ये सूजी ली है हमने इसमें, और ये अजवाइन ली है, नमक ऐड कर देते हैं। तो सूजी हमने तीन चम्मच तीन चम्मच ही ली है। काली मिर्ची डाल दिया है, नमक डाल दिया है, और ये लाल मिर्च, ये हमने कसूरी मेथी और हरी हरा धनिया लिया है सूखा वाला, उसको भी मिक्स कर लेते हैं। तो सभी चीज़ों को हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक चम्मच से। अभी हम इसमें घी डाल देते हैं, तो ऑयल भी डाल सकते हो। मैंने ये घी गर्म करके डाल दिया है इसमें, और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो जितना आप इसमें ऑयल या घी डालोगे तो आपकी मठरी उतना ही खस्ता बन के तैयार होंगी। तो इसको अच्छे से मसल लिया है हमने। अभी हम इसमें पानी ऐड कर देते हैं और आटा तैयार कर लेते हैं। तो हमें इसका आटा तैयार करना है, तो सख्त ही लगाना है आटा। इस तरह से इसको मसल लेते हैं। तो इसको ज़रूर बनाइए, आप इसको बना के तैयार कर सकते हो और डब्बे में रख सकते हो। जब चाहो आप इसको खा के तैयार कर सकते हो। तो आटा हमारा तैयार हो चुका है। थोड़ा सा हमने इसमें ऑयल लगा दिया और इसको हम 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। तो 20 मिनट हो चुका है। तो आटा हमारा बिल्कुल नरम हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा और मसल लेते हैं हम और इसकी लोई बना लेते हैं। तो ज़्यादा मोटी लोई हमें इसकी नहीं बनानी है। तो सारी लोई हम पहले बना के तैयार कर लेते हैं इस तरीके से। तो लोई हमने बना के रख दी है। अब इनको साइड कर देते हैं और एक लोई लेते हैं, इसको हम अच्छे से बेल लेते हैं। तो हमें एक बेलन की सहायता से इसको पतला पतला बेलना है, क्योंकि बहुत ही खस्ता बन के तैयार होंगी। तो इसमें हमने ज़्यादा घी डाल रखा है। हमने इसको अच्छे से बेल दिया है। तो इतना ही मोटा रखना है हमें इसे। तो अभी हम एक कोई भी आपके पास डब्बा या ढक्कन हो उसे आप कट कर सकते हो, या आप छोटी छोटी लोई बनाकर भी बना के तैयार कर सकते हो, हाथों से उसको हल्के से प्रेस करके। तो हमने एक ये डब्बा लिया है, इससे हम इसको कट कर लेते हैं। तो ये देखिए, और एक ये हमने कांटे वाला चम्मच लिया है ताकि फूले ना, तो हमें इसमें छेद करना है इस तरीके से, नहीं तो ये फूल जाएंगी।
तो इस तरीके से हम सभी में थोड़े से छेद कर लेते हैं ताकि ये फूले ना। और बाकी का जो बचा था उसको हम निकाल के साइड कर देते हैं ताकि ये दूसरी लोई में हमारे काम आ जाए और बाकियों को हम निकाल के साइड कर लेते हैं। तो ये देखिए, इतनी मोटी हमने इसको बना के तैयार किया है। तो दूसरा भी इसी तरीके से हम ले लेते हैं, इसको बेल के हम तैयार कर लेते हैं लोई को। तो ये देखिए, और उसी तरह से हम कटर से इसको काट के तैयार कर लेते हैं। तो शेप अपने हिसाब से दे सकते हो। तो सभी को हम इस कटर से काट लेते हैं डब्बे से और एक कांटे वाली चम्मच से हम इसमें छेद कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसमें छेद कर लिया है ताकि ये फूले ना। तो सभी में हमने छेद कर लिया है और बाकी का हम निकाल के साइड कर लेते हैं तो ये दूसरे में काम आ जाए। तो सभी को हमने बना के तैयार कर लिया है। तो हमने कढ़ाई में तेल रखा है, कम ही तेल रखा है हमने, तो गैस का फ्लेम हमने कम ही रखा है और इसको हम फ्राई कर लेते हैं इस तरीके से। तो ये देखिए, हल्की आंच में हमें इसे फ्राई करना है। जब तक इसका कलर चेंज ना हो तब तक हमें इसे पलटना नहीं है। ये देखिए, अभी हम इसको पलट देते हैं। तो हल्का सा इनका कलर चेंज होना शुरू हो चुका है इस तरीके से। तो ये देखिए, तीन से चार मिनट लगेगा इसको फ्राई करने में। तो इनका कलर भी बहुत अच्छा खासा आ चुका है। अभी हम इसको निकाल के साइड में रख देते हैं। तो सभी को हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, इनका कलर भी बहुत अच्छा आया है। इसी तरीके से हम दूसरा दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं। इनको भी इस तरीके से हिला के पलट देते हैं हम और इनको निकाल लेते हैं। तो इसी तरीके से हम सब फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए, बन के तैयार हो चुकी हैं, बहुत ही खस्ता बन के तैयार हुई हैं। तो आप इनको ज़रूर बनाइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। देखिए, बहुत ही खस्ता बन के तैयार हुई हैं ये, तो आप इनको ज़रूर बनाइए। ये देखिए, एक डब्बे में स्टोर करके रख सकते हो इनको आप, जब चाहो तब इनको आप खा सकते हो। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।